हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने बोर्ड परीक्षा की तैयारी अच्छी प्रकार से कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का जो प्री बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें प्री बोर्ड का जो पेपर है एक प्रकार के ये वायरल पेपर है। इस पेपर को देख के ही आप प्री बोर्ड का पेपर देने जाइएगा। आज हम कक्षा दस के हिंदी का प्री बोर्ड का पेपर देखेंगे, जिसमें आपको समय रहता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का और आपका पूर्णांक टोटल रहेगा सत्तर नंबर का। इसके कुछ सामान्य निर्देश हैं जिसमें से आपको क्या करना रहता है, पंद्रह मिनट जो रहेगा आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय दिया जाता है। इसमें खंड क और खंड ख रहेगा। खंड क में बीस अंक का बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा। आपको ओ एम आर सीट मिलेगा तो उस पर आपको ओ एम आर सीट पर बहुविकल्पी प्रश्नों को करना है। इसके अलावा जो खंड ख रहेगा इसमें पचास अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहेंगे। ठीक है, अब चलिए इसके प्रश्नों को हल करते हैं। यहाँ पे देखिए खंड क है, ठीक है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे। प्रत्येक प्रश्न जो रहेगा एक एक नंबर का होने वाला है। इन प्रश्नों को आप देख के ही प्री बोर्ड का पेपर जरूर जाइएगा देने के लिए। तो देखिए आपका पहला जो सवाल है आपका कि शुक्ल युग के सशक्त आलोचक एवं निबंधकारक का नाम आपको बताना है कि शुक्ल युग के आलोचक और निबंधकारक कौन थे। तो देखिए ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के आंसर दीजिएगा। रामचंद्र शुक्ल, प्रताप नारायण मिश्र, राधा चरण गोस्वामी, राधा कृष्णदास। देखिए यहाँ शुक्ल युग है तो यहाँ से शुक्ल से नाम चल रहा है शुक्ल, यानी रामचंद्र जो शुक्ल हैं एक आलोचक एक निबंधकारक थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको आंसर देना रहेगा। दूसरा देखिए आपका प्रश्न क्या है, अर्धनारीश्वर के लेखक कौन है। ठीक है, ऑप्शन देखिए आपका है कि विष्णु प्रभाकर हैं, प्रेमचंद्र, जयशंकर प्रसाद या चतुरसेन शास्त्री हैं। ठीक है, यहाँ पे अर्धनारीश्वर, ठीक है, इस प्रश्न को आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि अर्धना अर्धनारीश्वर के लेखक जो हैं विष्णु प्रभाकर जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए आपका तीसरा नंबर का क्या है कि निम्न में से नाटक विधा के लेखक हैं, यानी नाटक विधा के लेखक कौन है। ऑप्शन है बद्री नारायण चौधरी प्रेमधर हैं, या श्रीनिवासन दास जी हैं, जैनेन्द्र कुमार जी हैं, किशोर सोबती हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए यहाँ नाटककार नाटक के लेखक पूछा है ना, यहाँ पे कौन है जो नाटककार हैं, श्रीनिवास दास जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, ख वाला ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, अगला देखिए चौथा नंबर का, कंकाल के लेखक कौन है। देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो आप कमेंट बॉक्स में साथ में आंसर लिखते रह रहा कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा है कि जो कंकाल है इसके लेखक कौन है, तो ठीक है, तो ऑप्शन है जयशंकर प्रसाद जी हैं, मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, राम कुमार वर्मा है या मैथिली शरण गुप्त है। ठीक है, तो कंकाल के लेखक आप सभी को याद होगा कि कंकाल के लेखक कौन है, जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका।
अगला देखिए पांचवा नंबर का, हिंदी गद्य का वास्तविक इतिहास कब से माना जाता है, है ना। तो हिंदी गद्य का जो वास्तविक इतिहास कब से माना जाता है, तो 1850 से, 1900 ईस्वी से, या 1938 से, या 1919 से माना जाता है। तो हिंदी गद्य का जो वास्तविक इतिहास माना जाता है तो माना जाता है 1850 ईस्वी से। तो इस प्रश्न का सही जवाब क वाला ऑप्शन आप याद रखिएगा। अगला देखिए छठवां नंबर का, आधुनिक काल की समय अवधि है, यानी आधुनिक काल की समय अवधि कब से माना जाता है, तो 1850 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक के, 1900 ईस्वी से लेकर 1920 ईस्वी, उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस सौ अड़तीस या अठारह सौ तिरालीस ईस्वी से वर्तमान समय तक। देखिए ये आपके बोर्ड के एग्जाम में पिछले साल का जो 2023 में बोर्ड का एग्जाम हुआ था, ये प्रश्न कई बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। तो आधुनिक काल की जो समय अवधि है अठारह सौ तिरालीस ईस्वी से वर्तमान तक माना जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब घ वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। अगला देखिए सातवां नंबर का, कि रीति मुक्त काव्य धारा के दो कवियों का नाम आपको बताना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए दो कवि दे दिया है, तो दो कवियों के नाम, तो घनानंद जो है रीति मुक्त काव्य क्या है कि रीति मुक्त काव्य धारा के हैं, बोधा ठाकुर हैं। तो ये देखिए क और ख दोनों ऑप्शन सही हो जाएगा, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए आपका आठवां नंबर का सवाल क्या है कि नई कविता के प्रमुख विशेषताएं क्या होती है, यानी नई कविता है तो इसकी प्रमुख विशेषता क्या होगी, बौद्धिकता की प्रधानता होना चाहिए, या अतिअर्थता की दृष्टिकोण होना चाहिए, छंद योजन में नवीनता होना चाहिए, सामाजिक असमानता होना चाहिए। देखिए आपको जो नई नई कविताएं होती हैं उसकी जो विशेषताएं होती है उसमें छंद योजना सही होना चाहिए। तो इसमें छंद योजना की क्या होना चाहिए, नवीनता। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, ग वाला ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है। आपका नौवां नंबर का सवाल को ध्यान दीजिएगा। देखिए नौ नंबर का सवाल आपका क्या है कि आंगन के पार द्वार के रचयिता है ना। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या है आपका आंगन के पार द्वार। देखिए ऑप्शन में धर्मवीर भारती हैं या स ही व अज्ञेय, यानी कि अज्ञेय जी हैं, या गजानन माधव मुक्तिबोध हैं, रामनरेश त्रिपाठी। तो यहाँ पे इस प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा कि आंगन के पार द्वार के रचयिता कौन है। तो आंगन के पार द्वार जो है अज्ञेय जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अगला देखिए दसवां नंबर का, भारतेंदु युग किस काल के अंतर्गत आता है। यहाँ पे जो भारतेंदु युग है यानी किस काल के अंतर्गत इसे रखा गया है, भक्ति काल के अंतर्गत रखा गया है, या रीति काल के, या आधुनिक काल के, या आदि काल के। यहाँ पे देखिए आपके जो भारतेंदु युग है, ठीक है, तो भारतेंदु युग को आधुनिक काल के अंतर्गत रखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर का, नाना नाना वाहन नाना वेशा बिहसे शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिनु पद कर को को बहु बाहु। उपयुक्त में आपको रस पढ़ना है, यानी रस आपको बताना है कि कौन सा रस होगा। आपको दो ही रस पढ़ना है बोर्ड के एग्जाम के लिए, कौन कौन सा, करुण रस है, एक हास्य रस है, ठीक है। यही दो रस के बारे में आपको पढ़ना है। जब आप इस वाक्य को पढ़ेंगे तो आपको खुद पता चलेगा कि इसमें करुण दुख, दुख को व्यक्त कर रहा है या खुशी को व्यक्त कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, नाना नाना वाहन नाना वैसा, बिहसे शिव समाज ने देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिनु पद कर को को बहु बाहु। तो इसमें क्या हो रहा है, हास हो रहा है। कौन सा रस है इसमें, हास है, ठीक है। इस प्रश्न का सही जवाब ग वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। तो ग्यारहवां का आपका सही जवाब होगा ग, ठीक है। चलिए अगले नंबर का सवाल देखते हैं। पूरे प्रश्न को, पूरे पेपर को आप जरूर देख के एक बार जाइएगा पेपर, ठीक है। अब देखिए बारह नंबर का आपका क्या है कि यही कहीं पर बिखर गई है भग्न विजय माला सी, पंक्ति में आपको अलंकार बताना है, ठीक है, कि भ्रांतिमान अलंकार होगा या उपमा होगा या रूपक होगा या उत्प्रेक्षा होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए यही कहीं पर बिखर गई है भग्न विजय माला सी, तो जब उपमेय में उपमान का बोध होने लगता है तो वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है, उपमा, उसमें कौन सा अलंकार होता है, उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो ये देखिए यही कहीं पर बिखर गई है भग्न विजय माला सी, तो इसमें कौन सा अलंकार होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार आपका होता है। अगला देखिए तेरह नंबर का, जिनके आगे ठहर सके जंगी न जहाजी, हाँ ये वही प्रसिद्ध छत्रपति भूप शिवाजी में पंक्तियों में कौन सा छंद है। आपको यहाँ पे छंद बताना है कि इसमें छंद कौन सा है, ठीक है। यहाँ पे इस प्रश्न का सही जवाब कब वाला होगा, रोला। इसमें क्या है आपका, रोला। इसमें मात्राओं को देखेंगे कि कितनी मात्राएं, चौबीस चौबीस मात्राएं आ रही है, कितनी आ रही है, तो यहाँ पे आपका क्या चौबीस मात्राएं रहती है, तो क्या हो जाता है, रोला हो जाता है। इसको गिन लीजिएगा आप सभी, ठीक है। तो तेरहवां का कौन सा होगा, क वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक। चौदह नंबर का देखिए आप सवाल। अब चौदहवां नंबर में क्या है कि निर उपसर्ग कौन से शब्द में प्रयुक्त हुआ है। देखिए उपसर्ग का मतलब होता है कि कोई भी शब्द होता है उसके प्रारंभ में क्या जुड़ा है, यानी जो शब्द या अक्षर जुड़ा होता है वही क्या कहलाता है, उपसर्ग कहलाता है। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में देखिए, देखिए यहाँ निवास है तो यहाँ नी जुड़ा है, आपको चाहे निर, देखिए यहाँ निर्वाह में क्या है, निर प्लस वाह, यानी कि इसमें निर आ रहा है ना, और देखिए इसमें निवेश आ रहा है, यहाँ सुमार्ग आ रहा है, तो इसमें ऑप्शन में नहीं हो सकता है निर, और इसमें भी नहीं है, तो निर किसमें आ रहा है, निर्वाह में, सिर्फ ग ख वाला ऑप्शन में निर्वाह में आ रहा है। तो उपसर्ग क्या हो जाएगा, निर उपसर्ग किसमें जुड़ा है आपका, निर्वाह में जुड़ा है, ठीक है। अगला देखिए पंद्रहवा में, भीमार्जुन में समास है, द्विगु समास होगा, कर्मधारय होगा, द्वंद्व होगा या बहुव्रीहि। देखिए समास विग्रह इसका करेंगे ना, तो भीमार्जुन में क्या होगा, भीम, देखिए इसका जब करेंगे भीम प्लस अर्जुन होगा। क्या होगा? भीम प्लस अर्जुन। देखिए भीम और अर्जुन क्या हो जाएगा? भीम और अर्जुन। तो और शब्द आ रहा है, इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा? द्वंद्व होता है, द्वंद्व। तो इसका सही जवाब ख वाला होगा, भीम और अर्जुन। जैसे लाभ हानि रहता है ना, लाभ और हानि, इसमें द्वंद्व होता है, तो उसी तरह भीम और अर्जुन में कौन सा समा आपका समास होगा? द्वंद्व समास होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा आप सभी को। अगला देखिए सोलह नंबर का, यहाँ पे है गरगर शब्द का तद्भव शब्द होगा, यानी कि आपको गरगर जैसे दिया है इसका तद्भव मतलब अशुद्ध रूप बताना है कि तद्भव क्या होता है। एक तत्सम होता है, एक तद्भव होता है। तो गरगर जो है तत्सम है, इसका तद्भव आपको बताना है। गरगर का आप याद रखिए क्या होता है? गागर। गरगर का तद्भव क्या होता है? गागर होता है। इसको सीधे याद रखिएगा, गरगर का गागर होता है। तो देखिए यहाँ पे गागर देखेंगे तो ये घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए सत्रह नंबर का, तद नपुंसक लिंग में चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप क्या होता है? ठीक है, तद का, तो इसका नपुंसक लिंग आप जरूर उसकी विभक्ति को याद कर लीजिएगा, ये पेपर में जरूर आएगा आपके। तो तद का चतुर्थी विभक्ति एक वचन में जो होता है तस्मय होता है। क्या होता है? तस्मय। तो इसका सही जवाब घ वाला सही हो जाएगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का, जो व्यक्ति परिश्रमी होता है वह अवश्य असफल, वह अवश्य सफल होता है, वाक्य का सरल वाक्य रूप बताना है। देखिए सरल वाक्य मतलब होता है कि इसमें आपका एक कर्ता होना चाहिए। कितने कर्ता होना चाहिए? एक कर्ता एक क्रिया सिर्फ होना चाहिए। ठीक है, एक कर्ता हो एक क्रिया हो तो उसे सरल वाक्य कहते हैं। यहाँ पे देखिए जो वाक्य परिश्रमी हो, जो व्यक्ति परिश्रमी होता है वह अवश्य सफल होता है। इसको पढ़िए, देखिए इसी वाक्य को यहाँ पे जीव का त्यों उतार दिया है, जो व्यक्ति परिश्रम परिश्रम करता है वह अवश्य असफल, वह सफल होता है, तो ये तो गलत है, जीव का त्यों उतारा है तो ये हो नहीं सकता है। देखिए जो व्यक्ति सफल होता है वह अवश्य, इसमें दो दो करता, एक व्यक्ति आ जा रहा है एक वह आ जा रहा है, तो इसमें दो करता होगा तो ये भी नहीं होगा आपका। व्यक्ति परिश्रमी होता है इसलिए सफल होता है, तो यहाँ पे भी नहीं होगा, इसलिए कि देखिए यहाँ पे होता और यहाँ पे भी आपका सफल होता है, तो दो परिश्रमी होता है सफल होता है, दो क्रिया आ जा रही है ये भी नहीं होगा। देखिए परिश्रमी व्यक्ति अवश्य सफल होता है, ठीक है, परिश्रमी व्यक्ति एक कर्ता हो गया और सफल होता है एक क्रिया हो गया, तो यहाँ पे जब एक कर्ता और एक क्रिया रहता है तभी उसे सरल वाक्य कहते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ख वाला ऑप्शन सही होगा। तो इस प्रकार से आपके बोर्ड के एग्जाम में वाक्य से संबंधित आपके पेपर में आने वाले प्रश्न हैं, आप इन प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिएगा। अगला देखिए, आओ अब चलते हैं वाक्य का भावाच्य रूप होगा, यानी भाव भाव जो प्रकट करता हो। ठीक है, देखिए आओ अब चलते हैं, तो देखिए आओ चले ये भी एक भाव इसका प्रकट कर रहा है, किसका है? आओ अब चला जाए ये भी एक भाव है, तो क और ख दोनों सही है, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आपका क्या है, घर के साथ ही एक बगीचा होता था, रेखांकित पद पद का परिचय होगा, यानी सा के साथ जो दिया है इसका पद परिचय क्या होगा। ठीक है, ऑप्शन दिया है कि देखिए ये के साथ ये सब शब्द रहता है तो संबोधन होता है, क्या होता है? संबोधन। तो देखिए यहाँ संबोधन अपव्यय है, घर और बगीचे के बीच संबंध को दर्शा रहा है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
ठीक है, संबंध को दिखाता है। देखिए यहाँ तक तो था आपका बहुविकल्प। अब यहाँ से प्रश्न देख लीजिए किस प्रकार के प्रश्न आपके आने वाले हैं और कितने नंबर के रहेंगे। यहाँ से देखिए आपके जो प्रश्न दिए गए हैं इसमें आपको क्या करना रहेगा कि यहाँ पे प्रश्न पूछेगा और प्रत्येक छः छः नंबर का प्रश्न रहेगा। देखिए आपको यहाँ से लेके ज़िंदगी को मौत के पंजों से मुक्त कर उसे अमर बनाने के लिए आदमी ने पहाड़ काटा है। किस तरह इंसान की खूबियों की कहानी सदियों बाद आने वाली पीढ़ियों तक पहुंचाई जाए, इसके लिए आदमी ने कितने ही उपाय सोच सोचे और गए। मतलब यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक आपको वाक्य को पूरा पढ़ना रहता है। यहाँ पे आपसे तीन प्रश्न पूछेगा, प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का रहेगा, टोटल मिला के छः नंबर का ये प्रश्न रहेगा। अब यहाँ पे देखिए आपको प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखना है, इसका संदर्भ लिखेंगे। रेखांकित अंश का व्याख्या मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक आपको रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। व्यक्ति ने आगामी पीढ़ी तक अपनी बातों को पहुंचाने के लिए क्या क्या उपाय किए हैं इसके बारे में आपको लिखेंगे, तो टोटल छः नंबर मिलेगा। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या है आपका कि इसमें से एक ही प्रश्न आपको नीचे दो प्रश्न देगा। ठीक है, दो प्रश्न आपका दिया है, क दे दिया और ख दिया, तो इन दोनों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना है। अब यहाँ पे इस वाक्य को पढ़िएगा यहाँ से लेके यहाँ तक। पढ़ने के बाद देखिए आपको क्या करना है कि इसमें गद्यांश में सिर्फ पाठ का नाम और लेखक का नाम लिखना है ना, इसमें आपको संदर्भ नहीं लिखना है, सिर्फ क्या करना है कि कौन से पाठ से लिया गया है, इसके लेखक कौन है। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या, या रेखांकित अंश की व्याख्या का मतलब ये जो किया गया है यहाँ से यहाँ तक रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। फिर ईर्ष्यालु और चिंताग्रस्त व्यक्ति में अंतर क्या है, इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके जाइएगा। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, बाईस नंबर का, निम्नलिखित गद पद। देखिए अब वहाँ गद्यांश था, अब पद्यांश में से किसी एक के नीचे दिए गए प्रश्नों को उत्तर देना, टोटल छः नंबर का रहेगा। इसमें भी आपको दो पद्यांश देगा, इन दोनों पद्यांशों में से किसी एक का ही आंसर आपको देना है जो आ रहा हो। देखिए इस पद्यांश को यहाँ से जैसे सागर निज छाती पर जिनके, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक इस पद्यांश को पढ़ना है। पढ़ने के बाद यहाँ पे तीन प्रश्न आपसे पूछा गया है। जैसे यहाँ पे आपको क्या पूछा गया, संदर्भ पूछा गया है। फिर यहाँ पे पद्यांश से क्या तात्पर्य, यानी कि इससे क्या तात्पर्य आपका निकल रहा है उसको बताना है। फिर नदियाँ जिसके यश धारा सी बहती है अब भी निशी वासर का आशय स्पष्ट करना है। टोटल छः नंबर का रहेगा। इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिए। इसके अलावा देखिए आपका अगला प्रश्न है कि बैठो माता के आंगन में, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक इसको पढ़ना है। इसमें क्या करना, संदर्भ सहित व्याख्या करना है और कवि ने सच्चे पुत्र के क्या परिभाषा बताया है इसके बारे में बताना है। और इस मतलब तीन प्रश्न यहाँ पे, तो यहाँ पे दो प्रश्न दिया है, दो प्रश्न में से कोई एक प्रश्न आपको करना रहता है। अब देखिए अगला प्रश्न आप क्या, क्या रहता है कि जीवन परिचय से संबंधित है। टोटल पाँच, एक जीवन परिचय लिखेंगे, टोटल पाँच नंबर का रहेगा। इसमें लेखक का जीवन परिचय, उनकी प्रमुख रचना का नाम, यदि जीवन परिचय लिखते हैं तो तीन नंबर मिलेगा और उसकी रचनाओं, रचना कौन कौन सी लिखते हैं दो नंबर, टोटल पाँच नंबर मिलेगा। यहाँ पे जयशंकर प्रसाद, भगवत शरण उपाध्याय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इन तीनों में से किसी एक का ही लिखना रहता है जीवन परिचय, तो आप इसके बारे में जानते होंगे।
अगला प्रश्न क्या है कि अब कवियों का जीवन परिचय लिखना है, टोटल पाँच नंबर का रहेगा। जैसे तुलसीदास हुआ, महादेवी वर्मा हुआ, माखनलाल चतुर्वेदी, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको बोर्ड के एग्जाम में या प्री बोर्ड के एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको ये करना रहेगा, लिखना रहेगा, ठीक है। अगला देखिए चौबीस का क है, किस प्रकार के प्रश्न है कि संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है, टोटल पाँच नंबर का रहेगा। देखिए यहाँ पे आपका दिया है संस्कृत में, ठीक है, इस पूरे संस्कृत के वाक्य को पढ़ना है, पढ़ने के बाद संदर्भ इसका लिखना है, संदर्भ लिखने के बाद हिंदी में आपका अनुवाद करना है। यदि करते हैं तो आपको टोटल पाँच नंबर में इस प्रश्न को मिलने वाला है। देखिए इसमें दो प्रश्न हैं, इसमें भी दो प्रश्न हैं, दो में से एक ही करना रहेगा, जैसे अ और ब, इन दोनों में से किसी एक का जिसका आंसर आपको पता हो आप लिख सकते हैं। देखिए ब वाला क्या है कि इस प्रश्न को यहाँ तक पढ़ना है, संदर्भ लिखना और हिंदी में अनुवाद करना है, जो ऊपर आपको बताया है। अगला देखिए आपका ख वाला प्रश्न क्या है कि संस्कृत अब पद्यांश है, पद्यांश से संबंधित भी दो प्रश्न रहेगा, दो प्रश्न में से एक प्रश्न ही करना रहेगा, टोटल पाँच नंबर का ये प्रश्न रहेगा। आप अ वाला प्रश्न को पढ़ सकते हैं, पढ़ यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा पढ़िएगा, पढ़ने के बाद इस पद्यांश का संदर्भ लिखना है और इसका हिंदी में आपको सभी को अनुवाद करना है। आप इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्न आपके एकदम एक प्रकार का वायरल है, इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार करके जाइएगा पेपर देने, ठीक है। अगला देखिए आपका प्रश्न है, जैसे आपको बताएं और ब रहेगा, दो प्रश्न में से एक प्रश्न करना है तो वही संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। <clears throat> अगला प्रश्न देखिए ग वाला क्या है, अपनी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड के कंठस्थ किए हुए एक श्लोक का लिखना है ना। आप श्लोक को लिखिएगा जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो, तो श्लोक आप जरूर याद कर लीजिए, टोटल दो नंबर का आएगा। जैसा प्री बोर्ड का पेपर है सेम टू सेम इसी प्रकार का आपको बोर्ड के एग्जाम में भी पेपर आने वाला है। इस पेपर को आप जरूर पूरा संपूर्ण देख लीजिए, इस प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिए। अगला देखिए आपका दिया है कि संस्कृत में आपके संस्कृत में आपसे प्रश्न पूछा गया है, टोटल पाँच प्रश्न है, पाँच में से आपको क्या करना है, सिर्फ दो का ही आंसर देना है और ये दो नंबर का रहेगा, ठीक है। तो पांच प्रश्न में से क्या करना है, आपको दो ही प्रश्न करना रहता है। अगला देखिए आपका ये 2024 में जो बोर्ड का एग्जाम होने वाला है उसमें ये नया ऐड हुआ है, ठीक है। तो आप प्री बोर्ड का पेपर हम सेम टू सेम बार बार बता रहे हैं कि सेम यही पेपर इसी प्रकार का पेपर आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है। बिजली समस्या के निराकरण हेतु अपने जिले के बिजली विभाग के एक शिकायत पत्र लिखे, टोटल चार नंबर का। अब अथवा में दिए थे दो पत्र देगा, उसमें से एक का ही आपको लिखना रहेगा, ठीक है। देखिए अब छब्बीसवां नंबर का सवाल क्या है कि आपको निबंध से संबंधित प्रश्न रहता है। अब निबंध में आपको पांच निबंध देगा, पांच निबंध में से एक निबंध लिखेंगे, ठीक है, जो सात नंबर का रहेगा। इन निबंधों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, जैसे जनसंख्या वृद्धि एवं अभिशाप पे आता है, बहुत ज़्यादा पूछता है, परिश्रम सफलता की कुंजी है, भारतीय किसान का जीवन, नारी सशक्तिकरण, मेरा प्रिय साहित्य मुंशी प्रेमचंद। देखिए आपको बता दे रहे हैं, जैसे जनसंख्या वृद्धि एवं अभिशाप पे आप जो निबंध तैयार कर लीजिए, प्रदूषण पे निबंध तैयार कर लीजिए, यही सब आता है, ठीक है। तो दो तीन निबंध तैयार कर लेंगे, तो उसमें से एक निबंध आपको बोर्ड के एग्जाम हो चाहे प्री बोर्ड हो, आपको एक मिल जाएगा निबंध, ठीक है। तो आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। देखिए कितने नंबर का, टोटल सात नंबर का है निबंध, ठीक है। अब देखिए अगला सत्ताईसवां नंबर का है कि खंड काव्य से संबंधित प्रश्न रहेंगे। आपको बहुत ज़्यादा खंड काव्य दिया रहेगा। देखिए गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल नौ रहेगा। खंड काव्य कितने रहेंगे? नौ। लेकिन आप सभी को ये नौ नहीं करना है, आपके ज़िले में जो पढ़ाया जाता है वही खंड काव्य आपको करना रहता है, इसके अलावा सभी प्रश्नों को छोड़ दिया जाता है, ठीक है। तो देखिए जितने भी गाजीपुर के छात्र हैं, ठीक है, उनको मुक्ति दूत से संबंधित जो पढ़ाया जाता है, उनके स्कूल में क्या पढ़ाया जाता है, मुक्ति दूत। तो वो मुक्ति दूत से संबंधित जो खंडकाव्य रहेगा उसी को हल करना है। इन प्रश्नों में मुक्ति दूत खोज लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए घ वाला देखेंगे तो यहाँ पे मुक्ति दूत दिया है, तो मुक्ति दूत खंडकाव्य के चतुर्सर कर लिखना है, या मुक्ति दूत खंडकाव्य के उस पात्र का चरित्र कीजिए जिसके आपको सबसे अधिक प्रभावित किया है, जैसे महात्मा गांधी जी का चरित्र चित्रण लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे भी घ में देखेंगे तो दो प्रश्न है, अ है ब है, तो ये दोनों नहीं करना रहता, इन दोनों में से कोई एक ही करेंगे ना, चाहे अ वाला प्रश्न को कीजिए चाहे ब का कीजिए, तो एक प्रश्न को करेंगे तो इस पर टोटल आपको तीन नंबर मिलेगा, ठीक है। तो ये था आपके खंडकाव्य। तो देखिए पूरा संपूर्ण आपका जो पेपर था आप सभी को बताए हैं, इन पेपरों को आप एक बार देख के सभी प्रश्नों को आप तैयार करके, चाहे प्री बोर्ड हो चाहे बोर्ड का एग्जाम हो, आप इन पेपरों को तैयार करके जरूर जाइएगा, ठीक है। इसी प्रकार के आपको छह सब्जेक्ट के जो प्री बोर्ड का पेपर है आप सभी को बता देंगे, आप उन पेपरों को तैयार करके प्री बोर्ड हो चाहे बोर्ड हो आप तैयार करके जरूर जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।